जय हिंद साथियों, एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सभी मेरे प्यारे साथियों का BA Semester Wala में। साथियों, यह जो प्रश्न पत्र है, इस प्रश्न पत्र का नाम है lok sahitya evm lok sanskriti द्वितीय। फर्स्ट पेपर मैंने करा दिया है, सेकंड पेपर ये है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। प्लेलिस्ट में लिंक है, वहाँ से जा कर के आप देख सकते हैं। अच्छा देखिए, ये BA 6 Semester का Hindi का प्रश्न पत्र है, ठीक है। प्रश्न पत्र का नाम तो आपको पता ही है, lok sahitya evm lok sanskriti द्वितीय। फर्स्ट पेपर भी कराया है, देख लीजिएगा। इसका एग्जाम 2023-24 सत्र में हुआ है। ये दीनदयाल उपाध्याय गोरखपुर विश्वविद्यालय का प्रश्न पत्र कोड है एच एन डी 308, ठीक है। जो भी छात्र छात्राएँ हैं गोरखपुर विश्वविद्यालय से, तो वो अपना आंसर की मिला लेंगे कितने प्रश्न उनके सही हुए हैं, ठीक है साथियों। चलिए, यदि आप भारत के किसी भी यूनिवर्सिटी से हैं तो आप इस प्रश्न पत्र को देख सकते हैं, ठीक है साथियों। चलिए आगे बढ़ते हैं। साथियों, ये जो प्रश्न पत्र है, प्लीज़ इस प्रश्न पत्र को शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, ठीक है। चले, इसमें पहला प्रश्न आपका पूछा साथियों, लोक साहित्य जनता का वह साहित्य है जो जनता द्वारा जनता के लिए लिखा गया हो, कथन है। यह किसने कहा था भैया? तो डॉक्टर कृष्णदेव उपाध्याय जी ने कहा था। ए ऑप्शन आपका करेक्ट है। और साथियों, आपसे रिक्वेस्ट है, प्लीज़ आप लोग सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आप लोग सपोर्ट नहीं करेंगे तो और कौन करेगा, प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, ठीक है। चलें, इसमें साथियों आपका दूसरा प्रश्न पूछा था, देसील बयना सब जन मीठा, देसी भाषा अर्थात लोक भाषा सभी को मीठी लगती है, यह किसने कहा था भैया? तो विद्यापति जी ने कहा था। बी ऑप्शन करेक्ट है दूसरे का। चलें, प्रश्न नंबर तीन क्या पूछा है, लोकगीतों में प्रायः किस रस की प्रधानता पाई जाती है? तो लोकगीतों में वीर रस होता है, करुण रस होता है और वात्सल्य रस होता है, ठीक है। डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा आपका सभी। चलें, प्रश्न नंबर चार क्या पूछा है, लोक साहित्य और शिष्ट साहित्य में मूलभूत अंतर निहित है, यानी जो लोक साहित्य है और शिष्ट साहित्य है उसमें मूलभूत अंतर क्या है? तो लोक साहित्य में रचयिता का नाम अज्ञात होता है, ठीक है। जो लोक साहित्य होता है उसमें रचयिता का नाम यानी लिखने वाला का नाम जो होता है अज्ञात होता है, ठीक है। और जो शिष्ट साहित्य होता है उसमें जो शिष्ट साहित्य होता है उसमें जो रचयिता होते हैं उनके जो नाम होता है ज्ञात होता है, ठीक है। अच्छा, लोक साहित्य मौखिक होता है जबकि शिष्ट साहित्य लिखित होता है। मौखिक और लिखित तो आप समझ ही गए होंगे। अच्छा, लोक साहित्य की भाषा लोक से जुड़ी होती है और जो शिष्ट साहित्य है सुसंस्कृत व्याकरणबद्ध होती है, ठीक है। तो ये सभी अंतर हैं, डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा आपका।
चलिए पांच नंबर प्रश्न क्या पूछा है, आल्हा खंड का केंद्रीय भाव है। आल्हा खंड का केंद्रीय भाव क्या है भैया? तो वीर है, ठीक है, केंद्रीय भाव वीर होता है। चले छठवां प्रश्न आपका क्या पूछा है साथियों, पिया पिया कहत पियर भैली देहिया पंक्ति में किस बोली का प्रयोग किया गया है? तो इसमें भोजपुरी बोली का प्रयोग किया गया साथियों, ठीक है। पिया पिया कहत पियर भैल देहिया, तो ये भोजपुरी इसमें वाक्य का प्रयोग किया गया है। सी ऑप्शन करेक्ट है। चले सातवां प्रश्न क्या है आपका, राम नरेश त्रिपाठी द्वारा ग्राम गीतों का संकलन किस नाम से प्रकाशित हुआ? तो कविता कौमुदी के नाम से, डी ऑप्शन करेक्ट है। चलिए बहुत ही शानदार प्रश्न नंबर आठ है, क्या है? बेहाथ का बेगोड़ का पहाड़ चढ़ल जाए, देख तो बनखंडी बाबा कौन जनारो बाय। पहेली का अर्थ है, तो इस पहेली का अर्थ होता है बादल, ठीक है। बिना हाथ के बिना गोड़ के वो पहाड़ पे चढ़ जाता है, ठीक है। अच्छा देख तो बनखंडी बाबा कौन जनारो बाय, ये कौन सा जानवर बा, बाबा, तो ये धुआं है, ठीक है, एक पहेली है, तो बादल और धुआं ये दोनों है। सी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। चलिए नवा प्रश्न आपका पूछा है, भोजपुरी बोली की विशिष्टता है। भोजपुरी बोली की विशिष्टता इकार बहुला है, सी ऑप्शन करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर दस क्या पूछा है, भोजपुरी का बहुचर्चित नाटक विदेशिया के प्रणेता है। तो विदेशिया के प्रणेते प्रणेता भिखारी ठाकुर है, सी ऑप्शन करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर ग्यारह क्या है, ग्राम गीत प्रकृति के उद्गार हैं, इनमें अलंकार नहीं केवल रस है, छंद नहीं केवल लय है, लालित्य नहीं केवल माधुर्य है। ग्रामीण मनुष्यों के स्त्री पुरुष के मध्य में हृदय नामक आसन पर बैठकर प्रकृति गान करती है, प्रकृति के गान ही ग्राम गीत हैं। तो ये किसने कहा था भैया? तो राम नरेश त्रिपाठी ने, ठीक है, ए ऑप्शन करेक्ट है आपका ग्यारह का। प्रश्न नंबर बारह आपका पूछा है साथियों, केवल स्त्रियों द्वारा गाई जाने वाली भोजपुरी लोकगीत है, यानी केवल माताओं के द्वारा जो भोजपुरी में गीत गाया जाता है वो कौन सा है? सोहर है और विवाह गीत है, ये दोनों माताओं के द्वारा गाया जाता है, ठीक है, केवल स्त्रियों के द्वारा। सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा आपका। चले तेरह नंबर प्रश्न क्या है, कीर्तनिया क्या है? कीर्तनिया लोकनाट्य है, डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा आपका। प्रश्न नंबर चौदह क्या है, दिल्ली की बेटी मथुरा की गाय, करम फूटा तो अनैत जाए, उपर्युक्त पंक्ति का प्रकार है। तो यह लोकोक्ति है साथियों, डी ऑप्शन करेक्ट है आपका।
प्रश्न नंबर पंद्रह क्या है? बिहारी उपभाषा वर्ग के अंतर्गत आने वाली बोलियां हैं। तो भोजपुरी, मैथिली और मगही ये तीनों क्या हैं? बिहारी उपभाषा वर्ग के अंतर्गत बोली जाने वाली बोलियां हैं, ठीक है। डी ऑप्शन करेक्ट है। चलें प्रश्न नंबर सोलह क्या पूछा है? यदि लोक संस्कृति की किसी विशाल वृक्ष से उपमा दी जाए तो lok sahitya उसकी एक शाखा के समान है। यदि लोक संस्कृति एक विस्तृत नदी है तो lok sahitya की उपमा किसकी छोटी सी नदी से दी जा सकती है? तो इसका जो प्रश्न का उत्तर है इसका आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। चलें, यह किसने कहा था ध्यान रखिएगा, यह आप लोगों का होमवर्क है। प्रश्न नंबर सत्रह क्या है? दुल्हन गावहु मंगल चार, हम घरे आए हो राजा राम भरतार, पंक्ति का संबंध है। इस पंक्ति का संबंध संत साहित्य से है। ए ऑप्शन करेक्ट है आपका सत्रह का। प्रश्न नंबर अट्ठारह क्या पूछा है? मागधी प्राकृत अपभ्रंश से किस बोली की उत्पत्ति मानी जाती है? तो बिहारी Hindi की उत्पत्ति मानी जाती है। ए ऑप्शन करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर उन्नीस क्या है? lok sahitya विज्ञान पुस्तक के लेखक हैं। तो सत्येंद्र जी, ठीक है, सत्येंद्र lok sahitya विज्ञान पुस्तक के लेखक हैं। प्रश्न नंबर बीस आपका पूछा साथियों, बिंदिया उपन्यास के लेखक हैं। तो रामनाथ पांडे बिंदिया उपन्यास के लेखक हैं। प्रश्न नंबर इक्कीस क्या है? बोली हमारी पूरब की हमको लखे न कोय, हमको तो सोई लखे जो धुरी पूरब का होए, पंक्ति है। यह पंक्ति किसका है भैया? भिखारी ठाकुर जी का। सी ऑप्शन करेक्ट है। चलें, भिखारी ठाकुर जी को भोजपुरी का शेक्सपियर कहा जाता है, ठीक है। चलें, बाईस नंबर प्रश्न क्या है आपका? अछूत की शिकायत कविता किसकी है? अछूत की शिकायत कविता हीरा डोम की है। ये ऑप्शन करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर तेईस क्या पूछा साथियों? अन्न जल उठाना मुहावरे का अर्थ है। तो ऐसी स्थिति का होना जिससे एक स्थान छोड़कर दूसरे स्थान पर जाना पड़े, ठीक है। अन्न जल उठा ले ले बाटी, आप लोग सुने होंगे गांव में कहावत, ठीक है, मुहावरा है। भोजपुरी साहित्य संचयन पुस्तक किसकी है? तो कृष्णदेव उपाध्याय जी की है। ये ऑप्शन करेक्ट है आपका।
प्रश्न नंबर 25 क्या है, पहेलियों के लिए प्रसिद्ध रचनाकार हैं। पहेलियों के लिए प्रसिद्ध रचनाकार कौन है भैया? अमीर खुसरो हैं। ए ऑप्शन करेक्ट है 25 का। प्रश्न नंबर 26 आपका पूछा है साथियों, घड़ों पानी पड़ना मुहावरे का अर्थ है लज्जित होना। ठीक है, तनको एकरे घड़ा में पानी नहीं पड़ता मतलब लज्जित होना। ठीक है, सी ऑप्शन करेक्ट है आपका। ये सभी बातें आप लोग सुने होंगे जरूर कहीं ना कहीं गांव में, मैं भी गांव से बिलोंग करता हूं साथियों। प्रश्न नंबर 27 है आपका, भोजपुरी साहित्य का शेक्सपियर किसे कहा जाता है? देखिए अभी मैं कुछ देर पहले बता रहा था, भिखारी ठाकुर जी को भोजपुरी साहित्य का शेक्सपियर कहा जाता है। ठीक है, चले प्रश्न नंबर 28 है, लोरिकायन नामक लोक गाथा की नायिका कौन है? तो चनवा है। ये ऑप्शन करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर 29 क्या है, भोजपुरी साहित्य की शुरुआत किस आदिकालीन सिद्ध संत की कविता से माना जाता है? तो यह गोरखनाथ जी के माना जाता है। ठीक है, बी ऑप्शन करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर 30 आपका पूछा है साथियों, वन को निकसी गए दोनों भाई, राम बिना मोरिसुन अयोध्या, लक्ष्मण बिन ठकुराई, उपर्युक्त पंक्तियाँ किस लोकगीत का प्रकार हैं? तो यह भोजपुरी लोकगीत है साथियों। ये ऑप्शन करेक्ट है आपका। चले प्रश्न नंबर 31 क्या है, अंजोर भोजपुरी पत्रिका के संपादक कौन है? तो नर्मदेश देश्वर प्रसाद जी हैं। ठीक है, ये ऑप्शन करेक्ट है। प्रश्न नंबर 32 क्या है, अछूत की शिकायत किस प्रकार की चेतना निहित है? अछूत की जो शिकायत है किस प्रकार की चेतना निहित है भैया इसमें? दलित चेतना, ये ऑप्शन करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर 33 क्या है, भोजपुरी का महानतम महाकाव्य बधायन किसकी कृति है? तो यह दंडी स्वामी विमलानंद सरस्वती जी की है। ठीक है, बी ऑप्शन करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर 34 क्या है, भोजपुरी नामकरण किस स्थान से संबंधित है? भोजपुरी जो नामकरण है यह भोजपुर से संबंधित है। बी ऑप्शन करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर 35 क्या है, Hindi के प्रसिद्ध लोक साहित्यकार हैं जिनकी रचनाओं में lok sahitya से तत्व विद्यमान है। कौन है भैया? तो गोरखनाथ जी हैं, मत्स्येंद्र नाथ जी हैं और भर्तृहरि हैं। डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा आपका। चलिए प्रश्न नंबर 36 है, lok sahitya की भूमिका प्रसिद्ध पुस्तक किसकी है? तो ये जो पुस्तक है कृष्णदेव उपाध्याय की है। ये ऑप्शन करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर इसमें 37 क्या है, भोजपुरी कहानी मुआर के लेखक हैं। जो भोजपुरी कहानी है मुआर के लेखक कौन है भैया? तो मधुकर सिंह जी हैं। ये ऑप्शन करेक्ट है आपका।
प्रश्न नंबर थर्टी एट क्या पूछा है, सदा हवा ही पर रहे लिप्त न पल भर सांस, पहेली का अर्थ है, तो यह साइकिल है, ये ऑप्शन करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर थर्टी नाइन है साथियों आपका, भोजपुरी के कवि हैं। भोजपुरी के कवि कौन हैं? तो महेंद्र मिसिर, चंद्रशेखर मिश्र, भोलानाथ गहमरी, ये सब क्या है, भोजपुरी के कवि हैं। ठीक है, डी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। अच्छा, चालीस नंबर प्रश्न क्या है आपका, लोकगीत का प्रकार नहीं है। तो इसमें जो जंतसार है, झूमर है, फिल्मी गीत है, ये सभी लोकगीत हैं। लेकिन कबीर क्या है, कबीर जी आपके भक्ति काल के कवि हैं। ठीक है, डी ऑप्शन आपका करेक्ट है, ये लोकगीत का प्रकार नहीं है, ये भक्ति काल के कवि हैं। चलिए इकतालीस नंबर प्रश्न क्या है, छछूंदर के सिर पर ना भाए चमेली, यहाँ पर लिखा है छछूंदर के सिर चमेली का तेल, उपर्युक्त पंक्ति है। ये जो पंक्ति है साथियों लोकोक्ति का पंक्ति है। ठीक है, ये ऑप्शन करेक्ट है आपका। ये कॉमन प्रश्न है, ठीक है, आप किसी से भी पूछ सकते हैं। प्रश्न नंबर फोर्टी टू है, लोक साहित्य का लक्षण नहीं है। तो इसमें साथियों जो लोक साहित्य का लक्षण है, लोक साहित्य की भाषा अस्वाभाविक यानी कृत्रिम होती है। ठीक है, लोक साहित्य का यह लक्षण नहीं है। प्रश्न नंबर फोर्टी थ्री क्या है, भोजपुरी साहित्य की विशेषता है। तो साथियों भोजपुरी भाषा, लोक जीवन, रचयिता के जो नाम होते हैं अज्ञात होते हैं। डी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। प्रश्न नंबर फोर्टी फोर क्या है, लोरिकायन क्या है? लोरिकायन लोक गाथा है, ये ऑप्शन करेक्ट है। ठीक है, प्रथम में भी आप वो पढ़े हैं लोरिकायन के बारे में, ठीक है, प्रथम प्रश्न पत्र में भी। प्रश्न नंबर फोर्टी फाइव क्या है, किस विद्वान ने वाराणसी की भोजपुरी को काशिका नाम दिया है? तो साथियों राहुल सांकृत्यायन जी ने दिया है, ये ऑप्शन करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर छियालीस क्या पूछा है, लोक साहित्य सिद्धांत और प्रयोग पुस्तक किसकी है? ये जो पुस्तक है श्री राम शर्मा जी की है, छियालीस का ये ऑप्शन करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर सैंतालीस क्या पूछा है, विदेशिया नाटक की पहचान है। विदेशिया नाटक की पहचान क्या है? लोक नाटक, ये ऑप्शन करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर फोर्टी एट है, कजरी लोकगीत गाने का प्रचलन किस माह में है? तो कजरी लोकगीत सावन में, ठीक है, वहाँ पर वर्षा ऋतु दिया था और मैंने बोला भी था सावन। तो देखिए कभी कभी आपके एग्जाम में सावन और वर्षा ऋतु दोनों लिख करके देता है, मतलब या तो सावन लिख करके देगा या तो वर्षा ऋतु, ठीक है, ध्यान रखेंगे। चलिए प्रश्न नंबर फोर्टी नाइन क्या है, हास्य व्यंग प्रधान भोजपुरी कहानी एक बटुकी सांच के लेखक हैं। तो इस प्रश्न का उत्तर आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा, ये आपका होमवर्क है।
चले प्रश्न नंबर पचास क्या है? विद्यापति द्वारा रचित पदावली किस लोक बोली में है? तो यह मैथिली में है। बी ऑप्शन करेक्ट आपका। उम्मीद है साथियों यह प्रश्न पत्र आपके लिए काफ़ी लाभदायक होगा परीक्षा की दृष्टि से। प्लीज़ इस प्रश्न पत्र को शेयर कर दीजिएगा। साथियों प्लीज़ सब्सक्राइब करके सपोर्ट जरूर करें, एक लाइक करके जाइएगा, यह आपकी जिम्मेदारी है। जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।